हालो फ्रेंट्स वेलकम टो मैं चाहन मावरी कुरूम दोस्तो आज की वीडियो में बात करूँगा उन केनिडेट्स के बारे में जिन्हों ने ये 2019 में 570 और 575 से उपर स्कोर किया अनफॉचनेटलि उनको सीटे नहीं मिले तो उनके लिए एक अच्छी एपोच्टी है आने वाले ने 2020 में क्योंकि दोस्तो जिन केनिडेट्स ने ने 2019 में 575 से स्कोर किया उनने बहुत अच्छा स्कोर किया अनफॉचनलिटलि उनको सीटे नहीं मिले इस स्टेट काट अच्छा स्टेट काट अच्छा स्टेटलि नहीं मिले इस तरह से कुछ स्टेट है लाइक उत्रदेश हुआ करला हुआ और समिश्टेट लाइग राजस्थान हर्याणा पंजाब भी इसी केटेग्री में एगा और साथी साथ डैली रिजन तो इन सब इस् ज्यादा गया है जिसके वुझे से जो केंड़ेट्स 575-75 स्कूर कर किये थे उनको सीटें नहीं मिले तो दोस्तों आगे आने वले टाइम में नीट 2020 में आपके लिए अच्छे पोश्टी क्योंकि जैसे कि आपको पता है नीट 2020 का जो नोडिफिकेशन है उसमें यह पता च 2019 का दिया है तो जो लोग ड्रॉप करके जा रहे हैं और 575-75 स्कूर किया वो आगे आने ले टाइम में बहुत अच्छा स्कूर कर सकता है क्योंकि जो मेहनत आपकी 575-75 लाने में अपने गवाई है 2019 में एक यर वो आपकी कॉंटिन्यू रहेगी means वो तो आपके साथ रहेग प्लस एक साल का और प्रिपरिशन आ जाएगा जिसकी वज़े से क्या होगा कि आने वाले टाइम में आप अच्छा स्कूर कर सकते हैं में 600-650 के करीब स्कूर आप कर सकते हैं बसरते हैं कि आपको अपनी गलतियों से सीखना पढ़ेगा आपने 2019 में क्या गलतियां की हैं कहा पर कौन सा आपका वीक पूर्सन था फिजिक्स केमेस्ट्री बैलोजी कहां पर आपने ज्यादा को रॉंग किये कौन से कॉश्यन को आपने अटेम्ट किया फिर भी रॉंग किया कौन से कॉश्यन से जिनको अपने बिल्गुल अटेम्ट नहीं किया तो इस तरह के कुछ कि आने वाले 2020 में आपका बिल्कुल 100% प्रिपरेशन हो जाएगी और आप बहुत ही अच्छा स्कूर कर सकते हैं और हो सकता है कि आप अभी अगर आपको सीटे मिलती गवर्मेंट कॉलेज की तो हो सकता है लोगर ग्रेड वाला कोई गवर्मेंट कॉलेज मिल जाता लेकि आ होगा तो पॉस्टिब यही देखे कि आगे आने वाला टाइम जो हुआ सो हुआ जो होगा वो और अच्छा होगा यही मान के चलिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजे और आई होब कि आप लोग बहुत ही अच्छा स्कूर करेंगे आने वाले टाइम में यह एक